Hello and welcome everyone. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे twelfth based paramedical diploma course के बारे में। इसका यहाँ पर सिलेबस आ चुका है, तो सिलेबस हम देखेंगे कि सिलेबस क्या है और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो यहाँ पर जो twelfth based paramedical diploma course हैं, जिसकी यहाँ पर private and government C T C U T Jammu and Kashmir and U T Ladakh में है, तो यहाँ पर उसका common entrance test Jammu and Kashmir board of professional entrance examination conduct करने जा रहा है 2021 सेशन के लिए। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म्स आप भर सकते हो सेवनटीन्थ अप्रैल से लेकर सेवन मई तक। सेवनटीन्थ अप्रैल से लेकर सात मई तक आप यहाँ पर अपने एप्लीकेशन फॉर्म्स फिलअप कर सकते हो। सिंपली किसी भी यहाँ पर जो ज़ेरॉक्स वाला होता है, जिसका यहाँ पर कंप्यूटर शॉप होता है, उसके पास आपको जाना है, उस वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स साथ लेकर जाना है और वन थाउजेंड आपका यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी है, वहाँ पर आप फॉर्म भर सकते हो सेवनटीन्थ अप्रैल से लेकर सात मई तक। तो उसके बाद आपका यहाँ पर एडमिट कार्ड्स निकलेंगे, मीन्स रोल नंबर स्लिप्स आपके निकलेंगे, वो आपको अभी बोला नहीं गया है कि कब निकलेंगे। फिर आपका एग्ज़ामिनेशन होगा, वो भी ये सेपरेटली बोलेंगे। फिर आपका रिज़ल्ट निकलेगा, फिर यहाँ पर की आंसर की आपकी आएगी। फिर यहाँ पर अगर कोई आंसर की में कोई क्वेश्चन इन्होंने गलत दिया होगा तो उसको आप यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन अगेंस्ट की जिसको हम बोलते हैं वो यहाँ पर दे सकते हो। और उसके बाद काउंसलिंग होगी। तो काउंसलिंग के बाद यहाँ पर एडमिशन प्रोसेस होगा। इन्होंने लिखा है बिफोर अक्टूबर नवंबर 2021, अक्टूबर नवंबर से पहले यहाँ पर ये एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे paper pattern के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये रहने वाला है। Paper pattern क्या होगा और टाइम क्या होगा, कितने क्वेश्चंस होंगे और किस किस सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चंस होंगे। तो यहाँ पर आपका एक ही पेपर होगा, एक ही दिन आपका एग्ज़ाम है, एक ही पेपर होगा। तो सब्जेक्ट यहाँ पर आपका टेंथ का इंग्लिश है, वो सिलेबस में आपको अभी बताऊंगा। और जो टेंथ का साइंस है, जिसमें फिर थ्री सेक्शंस हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। तो यहाँ पर टेंथ का इंग्लिश उसमें थोड़ा बहुत इन्होंने दिया है। और यहाँ पर जो टेंथ का साइंस आपके पास होगा उसमें जो तीन सेक्शन है, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो। तो इंग्लिश में यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स हैं, फिजिक्स में ट्वेंटी, केमिस्ट्री में फोर्टी एंड बायोलॉजी में फोर्टी। तो आप यहाँ पर टाइम अगर यहाँ पर आपके पास दो घंटे हैं, तो टाइम आपके पास दो घंटे हैं, मीन्स one hundred and twenty minutes, एक सौ बीस मिनट्स आपके पास है और एक सौ बीस आपके क्वेश्चंस होंगे। और आपके यहाँ पर नेगेटिव मार्क्स भी हैं, नेगेटिव मार्किंग है zero point two five, means यहाँ पर अगर आपके चार क्वेश्चंस गलत होते हैं तो आपका यहाँ पर एक मार्क्स कम किया जाएगा।
तो ये था paper pattern, दो घंटे आपका एग्ज़ाम होगा, मीन्स 120 मिनट्स आपके पास हैं। यहाँ पर 120 आपके क्वेश्चन हैं, इंग्लिश में 20, फिजिक्स में 20, केमिस्ट्री में 40, बायोलॉजी में 40 और यहाँ पर पेपर आपका एक ही होगा, एक ही दिन आपका एग्ज़ाम होगा, नेगेटिव मार्किंग है। चार क्वेश्चन अगर गलत होते हैं तो एक मार्क्स आपका कट हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम अब सिलेबस की बात करें तो सिलेबस आपका टेंथ स्टैंडर्ड का सिलेबस रहने वाला है, टेंथ क्लास का सिलेबस आपका यहाँ पर रहने वाला है। सो फर्स्ट अगर हम यहाँ पर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में यहाँ पर आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे और ट्वेंटी मार्क्स होंगे। तो यहाँ पर प्रोनाउंस टाइप्स एंड यूजेस इसके तीन क्वेश्चंस होंगे। फिर यहाँ पर conjunction types and uses, modals आपके हैं यहाँ पर, reported speech changes in verbs and other changes, clauses, sentence pattern, past perfect uses to infinitive and I N G form. तो ये आपका इंग्लिश का सिलेबस है। फिर यहाँ पर टेंथ फिजिक्स आपका सिलेबस है, ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं, ट्वेंटी मार्क्स हैं। लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन में आपके फोर क्वेश्चंस हैं, ये सिलेबस हैं। उसके बाद human eye and colourful world, उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी, उसके बाद मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट, इसमें चार क्वेश्चंस आने वाले हैं। यहाँ पर लास्ट सोर्सेज ऑफ एनर्जी, इसमें फोर क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो यहाँ पर फिजिक्स के twenty questions and twenty marks आपके हैं और यहाँ पर फाइव चैप्टर्स आपके फिजिक्स के हैं। उसके बाद अगर हम केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में आपका यहाँ पर केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस हैं, इसमें आठ क्वेश्चंस आने वाले हैं। उसके बाद पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, इसमें भी आठ क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो केमिस्ट्री में आपके यहाँ पर फोर्टी क्वेश्चंस होंगे और फोर्टी मिनट्स होंगे। Next carbon and its compounds, इसमें भी एट क्वेश्चंस आने वाले हैं। फिर यहाँ पर मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, इसमें भी एट क्वेश्चंस और लास्ट में एसिड्स बेस एंड साल्ट्स, इसमें भी एट क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट अगर बायोलॉजी की बात करें तो बायोलॉजी में आपके फोर्टी क्वेश्चंस हैं और फोर्टी मार्क्स हैं। तो फर्स्ट यूनिट आपका है लाइफ प्रोसेसेस, तो इसमें एट क्वेश्चंस हैं। उसके बाद कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, इसमें भी एट क्वेश्चंस हैं। उसके बाद how do organisms reproduce means reproduction, इसमें भी एट क्वेश्चंस हैं। हेरिडिटी एंड जेनेटिक्स, इसमें भी एट क्वेश्चंस हैं। और एनवायरनमेंट, इसमें भी एट क्वेश्चंस हैं। और एनवायरनमेंट ये आपका लास्ट चैप्टर है बायोलॉजी का। तो ये है सिलेबस आपका इंग्लिश में थोड़ा बहुत है और जो टेंथ का साइंस है वही आपको पढ़ना है, जिसमें थ्री सेक्शंस हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। तो और एक वीडियो में सिलेबस पे लाऊंगा डिटेल्ड वीडियो, जिसमें हम जो ये टॉपिक्स हैं इसने दिए हैं, जो accumulation of variation, reproduction, heredity, inherited traits, rules for inheritance, जो इनर यहाँ पर ये टॉपिक्स हैं, टॉपिक्स पे मैं वीडियो ज़रूर लाऊंगा और कैसा यहाँ पर आपको प्रिपरेशन करनी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।